Good morning students, how are you all? I hope you all are well. बच्चों, स्टडी प्रॉपर चल रही है ना आपकी? प्लीज़ सभी बच्चे टेस्ट दिया करें और लाइव क्लास भी लगाया करें और डेली अपनी वीडियोस भी देखा करें। अगर वीडियो में आपको कुछ समझ में नहीं आता, एक बार, दो बार, जितनी बार चाहो देखो वीडियो, पर समझने के बाद ही उसको देखने से हटना है आपने। ये ना हो कि कोई वीडियो आप एक बार भी ना देखो, ये गलत बात है। अगर स्कूल आते फिर भी तो करते ना, मैम से सुनते, समझते, पीरियड लगाते, तो ये अब आप घर घर पे आपको फैसिलिटी मिल रही है, तो आपने पूरी वीडियोस भी देखनी है। जो भी वीडियो आएगी उसको किसी भी वीडियो को मिस नहीं करना, अपने रिटर्न वर्क, रीडिंग वर्क, किसी भी वर्क को मिस नहीं करना, टेस्ट को भी मिस नहीं करना और लाइव क्लास भी अटेंड करनी है प्रॉपर। आई होप आप मेरा कहा मानेंगे, ठीक है। तो चलो बच्चों, आगे हम काम स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप जानते हो, पाठ बारह काल हम रीड कर चुके हैं। आई होप आपने भी दोबारा से रीड किया होगा, मैंने दिया था आपको रीड करने के लिए, समझ में आ गया होगा आपको। तो आज हम करते हैं इसका अभ्यास कार्य। इसमें देखिए, ये जो मेन मेन प्रश्न है वो मैंने नोटबुक में लिखे हैं, मैं आपको करवाऊंगी बाद में। पहले ये देखिए, वर्तमान काल के दो उदाहरण बताइए। वह जा रही है, वर्तमान काल। वर्तमान काल कौन सा होता है? जो समय चल रहा होता है, जिस कार्य के होने का हमें क्या पता चले कि वह कार्य वर्तमान समय में मतलब चल रहा है वो काम, तो उसको क्या बोलते हैं? वर्तमान काल। तो ये वर्तमान काल के दो उदाहरण है, वह जा रही है, रोहन खाना खा रहा है। प्रश्न तीन है, वाक्यों में सही के आगे सही और गलत के आगे गलत का चिन्ह लगाइए। काल के तीन प्रकार होते हैं, ये बात सही है ना बच्चों? तीन प्रकार होते हैं ना, वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्यत काल। तो ये बात सही है, तो हम सही का निशान लगाएंगे। क्रिया के होने के समय की सूचना देने वाले रूप को काल कहते हैं। क्रिया के होने के समय की सूचना देने वाले रूप को क्या कहते हैं? काल। ये भी बात सही है। गा, गी, गे, गा, गी, गे वर्तमान काल होते हैं, गलत बात, ये होते हैं भविष्यत काल के लिए। अब प्रश्न चार है, वाक्य में काल के अनुसार उपयुक्त क्रिया भरिए। क्रिया, अब ये क्रिया इन्होंने दे रखी है और काल भी बता रखा है, इस काल के अनुसार हमने क्रिया भरनी है। भविष्यत काल, भविष्यत काल कौन सा होता है? आने वाले समय की बात हो रही हो जिसमें।
आज मैं स्कूल के लिए लेट हो जाऊँगा। भविष्य की बात, हो जाऊँगा या जाऊँगी, जाऊँगी भी लिख सकते हो, जाऊँगा भी लिख सकते हो। मोहन प्रतिदिन व्यायाम, अब वर्तमान काल की बात करनी है हमने, जो समय चल रहा है, व्यायाम करता है। ओ सॉरी, ये एक ग पार्ट में क्या लिखा हुआ है? मैं एक गिलास पानी डैश पिलाना, क्रिया भरनी है हमने, इससे क्रिया शब्द कौन सा काल दिखाना है हमने? भविष्यत काल। भविष्यत काल यानी आने वाले समय की बात। मैं एक गिलास पानी पीऊंगा या पीऊंगी। मैंने उत्तर याद डैश करना क्रिया, करना क्रिया से हमने भरना है और भूतकाल की बात करनी है, बीते हुए समय की। मैंने उत्तर याद कर लिया। अब प्रश्न 5 है, निम्नलिखित वाक्यों में काल के अनुसार क्रिया का उचित रूप लिखिए। काल के अनुसार। अब किसान कल फसल, अब काट क्रिया शब्द दे रखा है, हमने क्या भरना है? किसान कल फसल काटेगा। सोनिका काम करके पिक्चर देख देखेगी। बच्चे क्रिकेट डैश हैं खेलते। स्वर्णा ने पुस्तक डैश थी पढ़ी थी। प्रश्न छह है, वाक्य में आए काल के सही भेद पर सही का निशान लगाइए। शीला ने चॉकलेट खाई यानी खा ली, काम हो गया, तो ये कौन सा है? भूतकाल। माता जी शायद कल आएंगी, तो आने वाले समय की बात भविष्यत काल। कुम्हार घड़े बनाता है, वर्तमान काल की बात हो रही है। उसके बाद ये देखिए इसके प्रश्न उत्तर। काल, प्रश्न एक है, भूतकाल किसे कहते हैं? कोई दो उदाहरण लिखिए। भूतकाल क्रिया के जिस रूप से काम के बीते हुए समय में होने का बोध हो। क्रिया के जिस रूप से काम के बीते हुए समय में होने का बोध हो उसे भूतकाल कहते हैं। क्रिया के, क्रिया शब्द कौन से होते हैं? जिनसे हमें कार्य के होने का पता चलता है। तो क्रिया के जिस रूप से काम के बीते हुए समय में, होने का बोध हो, ज्ञान हो, पता चले तो उसे क्या कहते हैं? भूतकाल। उदाहरण, वह कल दिल्ली गया था। कल दिल्ली गया था, बीते हुए समय की बात हो रही है ना। हम बाजार गए थे, तो ये काम दोनों हो चुके हैं, तो भूतकाल। प्रश्न दो है, काल किसे कहते हैं? उदाहरण सहित समझाइए। काल किसे कहते हैं? क्रिया के जिस रूप से उसके होने के समय का बोध हो। क्रिया के जिस रूप से, अब काल की बात हो रही है ना, तो ये वर्तमान काल की बात हो रही है, ना भूत ना भविष्य, सिर्फ काल की परिभाषा देनी है हमने। क्रिया के जिस रूप से उसके होने के समय का बोध हो, क्रिया के जिस रूप से उसके होने के समय का बोध हो, समय जरूर लिखना है, होने के समय का बोध हो, उसे काल कहते हैं। अब काल के दो उदाहरण हम कोई भी दे सकते हैं, भविष्य काल का भी उदाहरण दे सकते हैं, वर्तमान काल का भी, भूतकाल भी। दो उदाहरण देने हैं ना, सॉरी एक उदा, उदाहरण से ही समझाइए, एक उदाहरण भी दे सकते हो आप, मैंने दो दे दिए, आप दो एक भी दे सकते हो, बस सिर्फ उदाहरण ये जरूरी नहीं है, इसके लिए ये नहीं लिखा हुआ कि किस काल का उदाहरण देना है, कोई भी कारण उदाहरण आप दे सकते हो, वर्तमान का, भविष्य का, भूतकाल का। जैसे कल वर्षा होगी, ये भविष्य काल का उदाहरण है, राम खाना खाता है, ये वर्तमान काल का उदाहरण है। एक उदाहरण भी दे सकते हो आप। प्रश्न तीन है, काल के कितने भेद होते हैं, उनके नाम लिखिए। काल के तीन भेद होते हैं, अभी हमने बुक वर्क में किया ना, काल के तीन भेद होते हैं। भूतकाल, भूतकाल बीता हुआ समय, वर्तमान काल जो समय चल रहा है, भविष्यत काल आने वाला समय। भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्यत काल। तो आई होप आपको बच्चों ये समझ में आ गया होगा। इसका अभ्यास कार्य और प्रश्न उत्तर आपने भी कंप्लीट करना है, मैं इसका पीडीएफ भेज दूंगी। साथ के साथ देखिए, ये देखिए कार्य पत्र एक, इसमें देखिए जो पिछले पाठ आपने किया ना उसके आधार पर है ये। निम्नलिखित वाक्यों में सही के सामने सही और गलत के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। हिंदी में कुल बीस स्वर होते हैं, ये बात गलत है ना, बीस स्वर नहीं होते। पंजाबी भाषा की लिपि देवनागरी है, कितने स्वर होते हैं? ग्यारह। पंजाबी भाषा की लिपि देवनागरी है, ये भी बात गलत है, पंजाबी भाषा की लिपि गुरुमुखी है। भाषा के शुद्ध रूप की जानकारी व्याकरण से मिलती है, ये बात सही है। दो अलग अलग व्यंजनों के मेल से संयुक्त व्यंजन बनते हैं, ये बात भी सही है। त र को मिलाकर क्या बनता है? त्र, ठीक है। ऐसे ही क श षटकोण वाले को मिलाकर क्या बनता है? अक्ष। तो ये संयुक्त व्यंजन जो है हमेशा दो दो चार संयुक्त व्यंजन है हमारे, वो अलग अलग व्यंजनों को मिलाकर बनते हैं। वाक्य दो प्रकार के होते हैं, रचना के आधार पर, अर्थ के आधार पर, ये बात भी सही है।
वर्ण विच्छेद कीजिए, जानवर। ज, आपकी मात्रा, ये आपकी रिवीजन भी हो रही है। न न को कोई मात्रा नहीं, यानी अ छुपा हुआ है उसमें। व में भी अ छुपा हुआ है, र में भी अ छुपा हुआ है। ये वर्ण विच्छेद। आराम, अब ये स्वर है, हम इसको कुछ भी नहीं करेंगे, ऐसे कैसे लिख देंगे। र र को आ की मात्रा प्लस म म को म में अ छुपा हुआ है। परिणाम, प, र प्लस अ। ण, आ आ की मात्रा है। म म प्लस अ। अब प्रश्न तीन क्या है हमारा? निम्नलिखित वाक्यों में उद्देश्य और विधि छांट कर लिखिए। उद्देश्य क्या होता है? जिसके बारे में बात हो रही है। वाक्य में कि इसके बारे में बात हो रही है, बालक सो रहा है। बालक के बारे में बात हो रही है ना, तो बालक क्या है हमारा उद्देश्य है। और विधि क्या होता है? जो बालक उद्देश्य के बारे में जो बात हो रही होती है वो विधि होता है। तो बाकी सारी बात क्या हो गई? विधि। तोता हरी मिर्च खाता है। अब तोते के बारे में बात हो रही है, तोता हरी मिर्च खाता है, तो तोता क्या है? उद्देश्य है। हरी मिर्च खाता है, ये हो गया विधि। साक्षी बुद्धिमान लड़की है, तो साक्षी के बारे में बात हो रही है, साक्षी उद्देश्य है और बुद्धिमान लड़की है, ये क्या है? विधि। कोष्ठक में दिए गए शब्दों को भाववाचक संज्ञा में बदलिए। तो भाववाचक कंस की डैश से सभी परिचित थे, बुराई से। बुरा से क्या बनेगा भाववाचक संज्ञा शब्द? बुराई। गरीबों की डैश करो, भलाई करो। मुझे आज बहुत डैश हो रही है, थकान हो रही है। मुझे आज बहुत थकान हो रही है। ये प्रश्न पांच है। ये हम जब आपका ये लेसन हो जाएगा विशेषण वाला तो हो गया, क्रिया विशेषण नहीं हुआ। वैसे मैं आपको बता दूं कि कम कम शब्द दिया हुआ है हमने, इन्होंने, तो कम को विशेषण के रूप में प्रयोग करना है। कम को, मेरे पास कम पैसे हैं। अब विशेषण क्या होता है? जो संज्ञा और सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताते हैं। अब पैसे क्या है? विशेष, पैसे क्या है? संज्ञा शब्द। इसकी विशेषता क्या है? कम है। विशेषण वाला लेसन आपका हो चुका है। इस कम शब्द को विशेषण और क्रिया विशेषण के रूप में प्रयोग करना है। क्रिया क्या होता है? जिन शब्दों से हमें कार्य के करने या होने का पता चले।
क्रिया की विशेषता। तो ये वैसे मैं आपको करवा देती हूँ। देखिए क्रिया। क्रिया क्या होता है जिनसे हमें कार्य के होने का पता चले और विशेषण क्या होता है, अभी मैंने बताया। तो जिसमें कार्य के विशेष, कार्य के होने का पता चलेगा ना, कार्य के विशेषण, कार्य की विशेषता हम बताएँगे कि क्रिया कैसे हो रही है। तो इस कम को उस क्रिया विशेषण के रूप में प्रयोग करना है। जैसे ये देखिए, क्रिया हो गया, जिनसे हमें कार्य का पता चले, वो शब्द, फिर उस कार्य की क्या विशेषता है, वो होता है विशेषण शब्द। विशेषण हमने प्रयोग करना है कम कम को विशेषण के रूप में भी और क्रिया विशेषण के। वह रोज कम सोती है। अब इसमें कार्य कौन सा हो रहा है? सोने का, है ना? तो कैसे सोती है? सोने कम। कैसे सो, कितना सोती है? कम। सोने की क्या विशेषता बताई गई है? वह कम सोती है। तो जिस जो कार्य हो रहा है वो कैसे हो रहा है? कम। तो कम को क्रिया विशेषण के रूप में हमने प्रयोग किया। ऐसे ये मुश्किल नहीं है बच्चों। ज़्यादा शब्द को भी विशेषण और क्रिया विशेषण के रूप में प्रयोग करना है। मतलब ज़्यादा शब्द को क्रिया की विशेषता बताते हुए प्रयोग करना है और अकेले विशेषण के रूप में भी प्रयोग करना है। मैं ज़्यादा फल लेकर आया। अब यहाँ पे ज़्यादा शब्द किसके लिए किया गया है? फल कित, कितने लाए? फल की विशेषता क्या है? वह ज़्यादा है। मैं ज़्यादा फल लेकर, फल संज्ञा शब्द की विशेषता बताते हैं जो शब्द। अब फल क्या है? संज्ञा शब्द है। इसकी विशेषता क्या है? वह ज़्यादा है। तो यहाँ क्या बन गया? ये विशेषण बन गया। अब इस ज़्यादा को हमने क्रिया विशेषण मतलब क्रिया की विशेषता बताते हुए प्रयोग करना है। वह बहुत अच्छा है, पर परंतु ज़्यादा बोलता है। अब यहाँ काम क्या हो रहा है? बोलने का। तो उसकी क्या विशेषता है? ज़्यादा। ठीक है तो ये क्रिया की विशेषता हो गई। अब वचन बदलकर वाक्यों को दोबारा लिखिए। बिल्ली दूध पी रही है। वचन बदलकर बिल्लियाँ दूध पी रही हैं।
तो ये देखिए, ये दो हैं, आपने पूरे करने हैं। अब यहाँ क्या है, प्रश्न सात है, जो निम्नलिखित वाक्यों में सर्वनाम शब्दों को रेखांकित कीजिए और भेद का नाम लिखिए। अब इसमें ये भी आपने पाठ किया हुआ है सर्वनाम शब्द। अब ये सर्वनाम शब्द, ये इसका मैंने वच, प्रश्न छह में वचन बदलों का जो दोबारा लिखने हैं, ये एक उदाहरण दिया, बाकी आपने करने हैं। सर्वनाम शब्दों को मैं रेखांकित कर देती हूँ। ये देखिए, ये इसमें ये है, इसमें ये दोनों है और इसमें अपना और स्वयं। ये रेखांकित मैंने कर दिया, भेद आप लिखोगे ताकि आपकी रिवीजन हो जाए। ये लिंग बदल कर दोबारा लिखिए, ये भी आप खुद करोगे। और कोष्टक में दिए गए शब्दों से विशेषण बनाइए और खाली शब्द, खाली स्थान भरिए, ये भी आप खुद करोगे। काल, ये भी आपका हो गया ना। काल के अनुसार सही क्रिया भरिए, ये जो अभी मैंने करवाया आपको उससे मिलता जुलता, तो ये आप बाकी खुद करोगे, ठीक है बच्चों। ये देखिए, मैंने आपको क्रियाकलाप वन और क्रियाकलाप दो दिया था पूरा करने के लिए, पेज नंबर 128 और 129। आई होप आप लोगों ने कंप्लीट कर लिया होगा। तो इसका सोल्यूशन भेज रही हूँ, आपने मैच करना है, ठीक है बच्चों। अगर कहीं मिस्टेक है तो ठीक कर लेना। ओके, टेक केयर बच्चों।